और वहीं बिहार के पूर्णिया ज़िले में फिर एक बार पुलिस की लापरवाही सामने आई है और ज़िले में समय पर पुलिस के नहीं पहुँचने की वजह से गोलीकांड को अंजाम दिया गया और मामला ज़िले के श्रीनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत सहबज्जा गाँव का है, जहाँ अपराधियों ने ज़मीन विवाद में चमकलाल यादव नाम के व्यक्ति को गोली मार दी। और घटना के संबंध में पीड़ित ने बताया कि लंबे समय से ज़मीन पर विवाद चल रहा था और इसी क्रम में शुक्रवार दोपहर करीब एक बजकर बीस मिनट पर जब वो अपने घर से निकले तो उनकी नजर उनके खेत पर पड़ी, जहाँ कुछ लोग फसल बो रहे थे और साथ ही कुछ अज्ञात लोग भी वहाँ पर खड़े नजर आए थे। और ये देख चमकलाल यादव ने थाना प्रभारी को फोन कर इस बात की सूचना दी और किसी भी तरह की अप्रिय घटना होने की संभावना जताई, लेकिन थाना प्रभारी संतोष झा ने मामले को गंभीरता से नहीं लिया। और इधर फसल लगाने का विरोध करने पर अपराधियों ने चमकलाल यादव पर एक के बाद एक धनाधन कई गोलियाँ चला दी और ताबड़तोड़ चलाई गई गोलियों में एक से एक गोली उसके पांव में जा लगी, जिसके बाद वो जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगा। हालाँकि थोड़ी दूर भागने के बाद वो लड़खड़ा कर गिर गया। तब उन्हें एहसास हुआ कि गोली उनके पांव में लगी है और स्थानीय लोगों ने उन्हें आनन फानन में उठाकर पहले प्राथमिक उपचार कराया, उसके बाद सीधे थाना ले गए और वहाँ भी थाना प्रभारी ने तकरीबन डेढ़ घंटे तक उन्हें घुमाया और गोली लगी अवस्था में चमकलाल यादव अपने परिजनों के साथ थाने का चक्कर काटते रहे और थाना प्रभारी ने काफी मशक्कत के बाद आवेदन को स्वीकार किया। और वहीं आरोप है कि जब थाना प्रभारी अपने दल बल के साथ गाँव पहुँचे तो आसपास के लोगों ने बताया कि घटना के सभी आरोपी एक घर में बंद है, अगर तलाशी ली जाए तो हथियार के साथ सभी पकड़े जाएँगे। लेकिन पुलिस ने महिला पुलिस नहीं होने का हवाला देते हुए कोई भी कार्रवाई कर नहीं की और वहाँ से पुलिस वापस लौट गई। युक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने दावा किया है कि उनके देश की खुफिया सेवा ने अगले हफ्ते देश में रूस के समर्थन से तख्तापलट की साजिश का खुलासा किया, जिसमें कथित तौर पर युक्रेन के प्रभारी कारोबारियों में से एक शामिल है और कथित कारोबारी और रूसी सरकार दोनों ने आरोपों को खारिज किया है। और अमेरिकी राज्य मैसाचुसेट्स के नैनकेट में छुट्टी मना रहे और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने तख्तापलट की बात पर चिंता व्यक्त की और यूक्रेन की संप्रभुता और स्वशासन के लिए अमेरिकी समर्थन को दोहराया। और यूक्रेन की राजधानी कीव में जेलेंस्की ने शुक्रवार को संवाददाता सम्मेलन में कहा कि उन्हें जानकारी मिली है कि अगले बुधवार या गुरुवार को तख्तापलट की योजना बनाई जा रही है। हालाँकि उन्होंने अपने आरोप के समर्थन में कोई विवरण नहीं दिया, लेकिन यूक्रेन के सबसे अमीर कारोबारी रिंत अखमेतोव की संदिग्ध भूमिका की ओर इशारा किया। और राष्ट्रपति ने कहा कि यूक्रेन की खुफिया सेवा के पास रूस और यूक्रेन के अधिकारियों के बीच एक कथित बैठक की ऑडियो रिकॉर्डिंग है और जिसमें अखमेतोव द्वारा वित्त पोषित तख्तापलट की योजना पर चर्चा की गई, जिस पर सात दशमलव पाँच अरब अमेरिकी डॉलर का खर्च आएगा। और यूक्रेन के राष्ट्रपति ने कथित तख्तापलट के बारे में अधिक जानकारी का खुलासा करने से इनकार करते हुए कहा कि उनकी देश में देश से भागने की योजना नहीं। और रूस के राष्ट्रपति कार्यालय क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने शुक्रवार को मास्को में पत्रकारों से बातचीत में इन आरोपों को खारिज कर दिया। और पेस्कोव ने कहा कि रूस की इसमें शामिल होने की कोई योजना नहीं है और रूस कभी भी ऐसी चीजें नहीं करता है। और वहीं जेलेंस्की के आरोपों को सरासर झूठ करार दिया गया। और वहीं अखमेतोव के प्रवक्ता अन्ना तेरखोवा ने कहा कि इस झूठ के प्रसार से नाराज हैं, चाहे राष्ट्रपति के इरादे कुछ भी हो। और कथित तख्तापलट योजना के बारे में पूछे जाने पर यूरोपीय और यूरेशियाई मामलों के लिए अमेरिकी विदेश विभाग के शीर्ष अधिकारी करेन डोन फ्राइड ने कहा कि इस पर आगे चर्चा करने के लिए यूक्रेनी सरकार के संपर्क में और हम अतिरिक्त जानकारी प्राप्त करने की कोशिश भी करें। और बाइडन ने अमेरिकी संवाददाताओं से कहा कि उनकी पुतिन और जेलेंस्की से बात करने की संभावना भी है।